जय हिंद। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आपसे बायोलॉजी के सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक heart के बारे में। गाइस बायोलॉजी के सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक heart के बारे में। जो गाइस हमारा heart होता है, इसे इसके बाहरी आवरण को हम लोग पेरिकार्डियस के नाम से जानते हैं। बाहरी आवरण जो हमारा heart होता है इसे हम लोग पेरिकार्डियस के नाम से जानते हैं। हमारे heart का आकार बंद मुट्ठी के आकार के जैसा होता है। और ये हमारा जो heart कहाँ पर स्थित होता है, तो यह जो दोनों हमारे लंग्स होते हैं, लंग्स के बीच में गुहा पाया जाता है, वहीं पर हमारा heart स्थित होता है। हमारे heart का अधिकांश भाग दायां साइड तथा कुछ भाग बाएं साइड में, अधिकांश भाग बायां साइड तथा कुछ भाग दाएं साइड में पाया जाता है। और उसके बाहरी आवरण को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियस। पेरिकार्डियस हमारे heart के बाहरी आवरण को बोलते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम लोग heart के बारे में पढ़ रहे हैं, तो गाइज heart के बारे में जान लिए। अब आइए हम लोग heart के, जैसे heart में कितने चैम्बर होते हैं, heart में मुख्यतः चार चैम्बर होते हैं, right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. तो गाइज जैसे यहाँ पर है पहला, यहाँ पर मछली है, तो मछली में गाइज एक एक आलिंद होगा, एक निलय होगा। गाइज हमेशा ऊपर आलिंद होता है, एक निलय होता है। तो गाइज यहाँ पर जो है एक आलिंद है, एक निलय है। आलिंद का काम क्या है, यह ब्लड को अपने पास लेता है। इसके पश्चात निलय जो है, निलय उसे प्रेशर से पूरे शरीर में पहुंचाता है नलिकाओं के द्वारा। इसके पश्चात गाइस तो मछली में जो है एक आलिंद है, एक निलय। तो गाइस इस प्रकार से आप लोग देखिए उभयचर सरीसृप, जैसे इसका एग्जाम्पल हो जाएगा मेढक। तो मेढक है वह उभयचर है और, और उभयचर मेढक है। तो गाइस अब यहाँ पर आप लोग बताइए, यहाँ पर ये नीचे क्या होगा, इसमें लेफ्ट राइट होगा? नहीं होगा, क्योंकि गाइस यह केवल नीचे एक ही वेंट्रिकल है, एक ही केवल वेंट्रिकल है। यहाँ पर दो आलिंद है, एक दायां आलिंद है, एक बायां आलिंद है, नहीं एक बायां आलिंद है, एक दायां आलिंद है, और एक केवल यहाँ पर वेंट्रिकल केवल निलय है। तो गाइस जो उभयचर में होता है दो अलिंद होता है, एक निलय होता है, left ventricle right atrium ventricle. तो मतलब गाइस दायां निलय बायां निलय, दायां आलिंद बायां आलिंद निलय, दायां आलिंद बायां आलिंद निलय। और मछली में केवल एक आलिंद होता है, एक निलय होता है। और उभयचर व सरीसृप में दो आलिंद, दायां बायां आलिंद दायां आलिंद। इसके पश्चात नीचे क्या हो जाएगा, निलय। और गाइस जो स्तनधारी में होता है मैमेलिया व एवीज प्रकार के जंतुओं में, तो इसमें गाइस जो हृदय होता है चार चेम्बर में होता है। फर्स्ट होता है लेफ्ट atreum, दायां आलिंद लेफ्ट वेंट्रिकल दायां निलय, बायां बायां निलय बायां आलिंद बायां निलय, दायां आलिंद दायां निलय। तो गाइस लेफ्ट atreum दायां आलिंद, लेफ्ट वेंट्रिकल दायां निलय, राइट atreum बायां आलिंद, राइट वेंट्रिकल बायां निलय। तो गाइस जो पक्षी व स्तनधारी एवीज व मैमेलिया में होता है वह चार प्रकार के हृदय के कोष्ठ होते हैं। और जो मछली में होता है केवल दो प्रकार का कोष्ठ होता है, ऊपर अलिंद नीचे निलय। और गाय जो स्तनधा जो पच, जो सरीसृप व उभयचर होते हैं इसमें दो अलिंद होता है, एक बायां अलिंद एक दायां अलिंद, नीचे निलय। क्योंकि गाइस यहाँ पर कोई पार्ट नहीं है तो यहाँ पर केवल निलय होगा। और जो मैमेलिया व एवीज प्रकार के होंगे इसमें हृदय के चार कोष्ठ होंगे। इसमें एक हो जाएगा बायां आलिंद, बायां आलिंद बायां निलय, दायां आलिंद दायां निलय। गाइस यह है बायां आलिंद, बायां आलिंद, और यह है बायां निलय, बायां निलय, और यह है दायां आलिंद, और यह है दायां निलय, दायां निलय। तो गाइज इस प्रकार से पक्षी व स्तनधारियों में चार प्रकार के कोष्ठक होते हैं, हृदय के चार प्रकार के कोष्ठ होते हैं। अब गाइज यहाँ पे जो heart chamber है वह चार प्रकार का होता है। तो गाइज इसमें अलिंद का क्या काम है, तो जो अलिंद है यह केवल ब्लड को अपनी तरफ लेता है, मतलब अपने अंदर ब्लड को केवल भरता है, इसके अंदर केवल ब्लड को आता है। यह प्रेशर नहीं, मतलब यह इसमें प्रेशर बहुत कम होगा क्योंकि इसे पूरे शरीर में पहुंचाना नहीं है, केवल यह सिराओं के द्वारा पूरे शरीर के द्वारा आए हुए सिराओं से उपस्थित ब्लड को यह अपने अंदर लेता है। और जो दूसरा भाग होता है और जो अलिंद होता है हमेशा ऊपर की तरफ स्थित होता है, हमेशा ऊपर की तरफ। गाइस आप यहाँ पर भी देख ले, अलिंद ऊपर, यहाँ भी अलिंद ऊपर, यहाँ भी अलिंद ऊपर। जो अलिंद होता है वह हृदय में हमेशा ऊपर स्थित होता है। और जो निलय होता है इसका मेन काम क्या होता है, पंप करना। यहाँ पे ब्लड को आया और ये तेजी से पंप करेगा, तेजी से पंप करेगा, जिससे पूरा ब्लड जो है वह पूरे शरीर में चला जाएगा। तो गाइस जो निलय का काम है यह है पंप करना, और जो आलिंद का काम है उसका काम है रिसीव करना। आलिंद जो होता है यह अपर भाग में स्थित होता है, जो निलय होता है वह लोअर भाग में स्थित होता है, नीचे के भाग में स्थित होता है। और जो आलिंद होता है वह रिसीवर का काम करता है, जो निलय होता है वह पंप का काम करता है। तो गाइज इससे यह स्पष्ट होता है कि जो आलिंद है इसके दीवारें पतले होंगे, इसके भित्ति पतले होंगे, इसका पेशी भाग पतला होगा, इसकी दीवारें भित्ति पेशी भाग पतला होगा। और जो निलय होगा इसे तेजी से प्रेशर देना है क्योंकि पूरे शरीर में ब्लड जाएगा, तो इसका पेशी भाग और भेद्य व अस्तर जो होगा वह मोटा होगा, काफ़ी मोटा होगा वह। और गाइस जो यहाँ पर पंप होता है, हमारे आलिंद में जो पंप होता है वह अस्सी एम एम एच जी, अस्सी एम एम एच जी होता है। और यहाँ पर जो दाब होता है वह होता है एक सौ बीस एम एम एच जी, एक सौ बीस एम एम एच जी होता है। और गाइस यहाँ पर अस्सी एम एम एच जी होता है। और गाइस जो आलिंद होता है, जो आलिंद होता है गाइस जो आलिंद होता है या तो रिसीवर का काम करता है, इसमें ब्लड आएगा और यह पूरे शरीर पूरे शरीर में तो जाएगा नहीं, पूरे शरीर में जाएगा निलय के द्वारा। तो गाइस हम लोग जान गए हमारे heart में चार प्रकार के चैम्बर होते हैं। जो चैम्बर होते हैं गाइस आलिंद और निलय में ये नहीं होता, मतलब इसमें ये वासदाब नहीं, ये जो आलिंद से आकर जुड़ता है सिरा, इसका ये इसमें दाब लगता है। जो आलिंद से सिरा जुड़ता है इसका जो दाब होता है वह अस्सी एम एम एच जी होता है। और जो निलय से पूरे शरीर में ले जाने वाला है धमनी aorta, उसमें जो दाब होता है एक सौ बीस एम एम एच जी होता है। आलिंद व निलय में किसी प्रकार का दाब नहीं होता है। आलिंद में जिस सिरा के जिस वाहिनी के द्वारा ब्लड आता है उसे सिरा कहते हैं, इसमें जो दाब होता है वह अस्सी एम एम एच जी होता है। और जो निलय में निलय के द्वारा धमनी, जो निलय के द्वारा ब्लड जाता है धमनी और धमनी के द्वारा पूरे शरीर में जाता है तो वह उसका प्रेशर दाब जो होता है वह एक सौ बीस एम एम एच जी होता है। तो गाइज अब आइए हम लोग heart के चित्र के बारे में समझते हैं। heart के कितने भाग होते हैं ये तो हम लोग जान गए, बायां अलिंद, दायां अलिंद, बायां निलय, दायां निलय। अब हम लोग heart के चित्र को कैसे बनाते हैं आइए इसके बारे में समझते हैं। तो गाइज अब आइए हम लोग heart के चित्र को बनाते हैं। तो गाइज पहले स्टेप में हम लोगों को जो heart बनाना है वह कुछ इस शेप में बनाना है। मान लीजिए पहले हम लोगों का heart कुछ इस शेप में बनता है, इस शेप में हम लोगों को heart बनाना है। तो गाइज इस शेप में heart बन गया। अब इसके पश्चात इसका इतना भाग मिटा देते हैं, इसका इतना भाग मिटा दिए। गाइज जब इसका इतना भाग मिटाने के पश्चात अब यहाँ से एक नली का, ये स्टेप टू है, स्टेप टू में यहाँ पे एक नली का ऐसे निर्माण करना है। अब गाइज यहाँ पर एक नली का ऐसे निर्माण हो गया, सुपीरियर वेना कावा इसका नाम है। जस्ट गाइज तीसरे स्टेप में इसके नीचे हम लोग एक नली का निर्माण करते हैं। तो जो इसके नीचे आएगा यहाँ पर आएगा, यहाँ पर हम लोग एक नली का निर्माण करते हैं। अब गाइस नेक्स्ट पोजीशन में हम लोग जो हम लोगों का नेक्स्ट स्टेप होगा, यहाँ से हम लोगों को यहाँ से ऐसे एक संरचना का निर्माण करना है, ऐसे ऐसे हो गया। और यहाँ पे तीन प्रकार के ऐसे नलिकाओं को यहाँ पे जोड़ देना है।
गाइज इस प्रकार से हो जाएगा। फिर यहाँ से गाइज यहाँ पे आधे से ऐसे करना है और इसके पश्चात यहीं से एक ऐसे सिरा का हम लोगों का निर्माण कर देना है। गाइज ऐसे होगा इस प्रकार से। फिर इसके पश्चात यहीं से ऐसे कर देंगे गाइज, इस प्रकार से हो जाएगा। फिर यहाँ से एक दो तीन, गाइज इसको ऐसे यहाँ से मिला देंगे। आप गाइज यहाँ से जो है इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे, हो गया। इस प्रकार की गाइज इसमें संरचना हो गई। इसको यहाँ से मिला देते हैं तो यहाँ पर इस प्रकार की संरचना हो गई। तो गाइज अब इस प्रकार की संरचना में हम लोगों को यहाँ पर जो है इसके सीध में यहाँ पर ऐसे तीन नलिका का निर्माण करना है। एक हो गया, फिर इसके सीध में दो हो गया, फिर गाइज इसके सीध में तीन हो गया। गाइज थोड़ा इसको आगे की तरफ बढ़ा देते हैं ताकि पूर्ण रूप से हम लोगों को दिखाई दे। तो गाइज इस प्रकार से हमारे heart की संरचना होती है। अब यहाँ पर जो है ये इसको इस प्रकार से बना देते हैं गाइज, इसको थोड़ा छोटा बनाते हैं ताकि जो heart का और चैम्बर है वो आसानी से दिखाई दे। तो इसको ऐसे बना देंगे। फिर यह जो नली आई है, ये वाली नली, ये वाली जो नली आई है, ये वाली गाइज जो नली आई हुई है, आप इसको इस साइड निकाल देंगे। ये देख लीजिए, मतलब ये नली के पीछे से आई हुई है। यह जो है ये वाली नली यह इसके पीछे से आई हुई है, यह इसके पीछे से आई हुई है। तो गाइज यह नली इस प्रकार से पूरे शरीर में चला जाएगा, फिर ऐसे इसके पीछे से, और यहाँ से यह नली जो एक इधर एक इधर चला जाएगा, इसकी संरचना यहाँ से हो जाएगी। गाइज इसके सीध में इसको कुछ इस प्रकार से ऐसे घुमा दीजिए। मान लीजिए ये हो गया हम लोगों का।
यहाँ से ऐसे हो गया। ये संरचना और ये संरचना दोनों सेम है, बाकी ये दोनों ये दोनों फुफ्फुसी हैं, ये दोनों फुफ्फुसी पल्मोनरी पल्मोनरी धमनी है, ये दोनों पल्मोनरी धमनी है, मतलब ये दोनों जा रहे हैं फुफ्फुस की तरफ, फुफ्फुस की तरफ, हमारे फेफड़े की तरफ जा रहे हैं। तो गाइज ये हो गया इसकी संरचना। इस प्रकार से हम लोगों का पूरा एक heart का संरचना बन गया गाइज, बिल्कुल आसानी से। तो गाइज इस प्रकार से हमारे heart का संरचना बन गया। तो गाइज अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर द्विस्तरीय कपाट पाया जाएगा, द्विवाल्वी कपाट पाया जाएगा। तो आइए हम लोग यहाँ पर ऐसे कपाट को बना देते हैं, द्विवाल्वी कपाट हो गया ये। गाइज यहाँ पे ब्लड आएगा तो यह ऐसे आएगा, तो यह और नीचे की तरफ, जैसे यह और ऐसे नीचे की तरफ चला आएगा, और यह ऐसे नीचे की तरफ चला आएगा, तो यह जो भाग है खुल जाएगा, खुलने के पश्चात ब्लड इसमें प्रवेश कर जाएगा। तो गाइज ब्लड इसमें प्रवेश कर जाएगा। तो अब यहाँ पर जो है ऐसे लेकर के जाना है, ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे, फिर इसको ऐसे कर देना है। गाइस जो यह हमारा है दायां साइड, यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं यह है हम लोगों का राइट और यह है लेफ्ट। तो गाइस जो राइट साइड की दीवारें होती हैं वह थोड़ा पतला होता है। तो गाइस यहाँ के जो दीवारें होंगी वे पतली होंगी, और जो इस साइड की दीवारें होंगी वे मोटी होंगी, क्योंकि गाइस यहाँ से जो है ब्लड का फेंकना है, ब्लड को काफ़ी ऊंचाई तक लेकर के जाना है। तो गाइस यह हो गया हम लोगों का। अब यहाँ पर गाइस, यहाँ पर जैसे ये यहाँ पर नहीं, यहाँ से होगा, यहाँ इसके इस साइड से, इसके इस साइड से होगा। तो गाइज अब देखिए, मान लीजिए यह ऐसे है, ब्लड आएगा ऐसे है, ब्लड आएगा या ऐसे खुल जाएगा, फिर ऐसे बंद हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो यह ब्लड को ऊपर जाने नहीं देगा। तो यहाँ से जो है ब्लड ऐसे नीचे आएगा, ब्लड यहाँ से नीचे आने के पश्चात अब इस सिरा में जाएगा, इस सिरा में जाएगा फुफ्फुस की तरफ। तो यहाँ पर जो वाल्व होगा वो ऐसे होगा, जो यहाँ पर वाल्व होगा वो ऐसे होगा। क्यों गाइस ऐसे होगा? जब वाल्व ऐसे रहेगा, इसमें ऊपर की तरफ जाना है तो ऐसे खुल जाएगा, और जब ब्लड यहाँ पर ऊपर चला जाएगा, ब्लड नीचे आने की कोशिश करेगा तो यह बंद हो जाएगा। और इसी में गाइस इस प्रकार से इसमें भी इसी प्रकार के वाल्व होंगे, इस प्रकार से इसमें भी वाल्व होंगे। अब गाइस यहाँ पर त्रिवाल्वी, यहाँ पर त्रिवाल्वी कपाट पाया जाएगा, यहाँ पर त्रिवाल्वी कपाट पाया जाएगा। तो गाइस इस प्रकार से हो गया हमारे heart का फिगर, हमारे heart का चित्र गाइस पूर्ण रूप से बन गया है। अब गाइस आइए हम लोग इसका नाम दे देते हैं। तो यह है superior vena cava, superior vena cava, और गाइस यहाँ पर हो जाएगा interior vena cava, interior vena cava, ये होगा इंटीरियर वेना कावा, ये हो गया सुपीरियर वेना कावा। और गाइस यह हो गया हम लोगों का राइट atreum, राइट atreum, और यह होगा right ventricle, right ventricle. Guys यह हो जाएगा दायां निलय, दायां निलय, और यह हो जाएगा दायां आलिंद, यह हो जाएगा दायां आलिंद। और गाइज यहाँ पर ये जो है यह हो जाएगा लेफ्ट atreum, लेफ्ट atreum मतलब बायां आलिंद, बायां आलिंद, बायां आलिंद हो जाएगा। और गाइज ये वाला हो जाएगा बायां निलय, left ventricle, left ventricle, left ventricle, बायां निलय, बायां निलय। तो गाइज ये हो गया हमारे heart का फिगर और इसका नामकरण। तो गाइज अब ये दो जो ये जो दोनों है इसका नाम हो जाएगा गाइज, ये कहाँ से जाएंगे यहाँ पर ना, तो जो इसका नाम हो जाएगा पल्मोनरी धमनी, मतलब पल्मोनरी, पल्मोनरी। गाइज ये लेफ्ट साइड में है तो यह लेफ्ट पल्मोनरी होगा, left pulmonary, left pulmonary, left pulmonary. Guys यह जो हो जाएगा यह हो जाएगा लेफ्ट पल्मोनरी धमनी, aorta. हिंदी में लिखते हैं गाइस दायां फुफ्फुसी धमनी। और गाइस ये हो जाएगा, यहाँ पे बायां होगा, बायां लेफ्ट है ना, बायां। यहाँ पर हो जाएगा दायां फुफ्फुसी धमनी, दायां फुफ्फुसी, left atreum, left ventricle atreum, दायां फुफ्फुसी फुफ्फुसी धमनी। इसके पश्चात गाइस ये जो दोनों हैं ये हो जाएगा दायां फुफ्फुसी सिरा, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, दायां फुफ्फुसी सिरा, दायां फुफ्फुसी सिरा, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स। और गाइस ये हो जाएगा बायां फुफ्फुसी सिरा, बायां फुफ्फुसी सिरा, बायां फुफ्फुसी सिरा। अब गाइस देखिए, जैसे मान लीजिए यह तो इसके पार्ट हो गए, ये हम लोग इसके बारे में जान गए, ये सब इसके पार्ट हैं। अब गाइस यहाँ पर हम लोग देखते हैं जैसे सुपीरियर वेना कावा से कौन सा ब्लड आता है, तो यहाँ से आता है अशुद्ध ब्लड। हम लोग इसको नीले मार्क से दिखा दे रहे हैं, अशुद्ध ब्लड आया यहाँ पर, ये देखिए अशुद्ध ब्लड आया। अब ये जो द्विवाल्वीय स्तर है या इस प्रकार की संरचना है, जब ऊपर से ब्लड पूरा इस पे भार डालेगा तो जो यह है यह ऐसे खुल जाएगा, ऐसे है ब्लड आया, ब्लड आने के पश्चात ऐसे खुल गया, फिर ब्लड ऊपर ना जाने पाए इसके वजह से यह ऊपर जाकर बंद हो जाएगा। तो आप देख लीजिए ब्लड यहाँ से आया और इस प्रकार से चारों तरफ से इसमें फैल गया, ब्लड आया और चारों तरफ से इसमें फैल गया। तो गाइस जब ब्लड आया और चारों तरफ से इसमें फैल गया, अब क्या करेगा ब्लड, अब यह जो भाग है या तो ऐसे है गाइस, या इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से है न, इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से, ब्लड यहाँ पर ऊपर जाएगा तो यह खुल जाएगा और ब्लड ऊपर चला जाएगा। अगर अब ब्लड नीचे आने की कोशिश करेगा तो ये जो दोनों भाग हैं ये ऐसे आपस में सट जाएंगे, ऐसे आपस में सट जाएंगे और बंद हो जाएंगे। तो गाइस इस प्रकार से ब्लड ऊपर तो चला जाएगा लेकिन नीचे नहीं आ पाएगा। तो गाइस अब यहाँ से ब्लड गया और ब्लड चला गया शुद्ध होने के लिए, ब्लड जो है वह चला गया शुद्ध होने के लिए बायां फुफ्फुस धमनी दायां फुफ्फुस धमनी में, बायां फुफ्फुस धमनी और दायां फुफ्फुस धमनी में।
तो गाइज ये इस प्रकार से हमारे लंग्स तक चला गया। अब गाइज लंग्स में जो है हमारा ब्लड शुद्ध हो गया, क्योंकि वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड व ऑक्सीजन गैस का विनिमय होता है। ऑक्सीजन जो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस रहेगा विनिमय की क्रिया के द्वारा बाहर चला जाएगा और जो हमारा ऑक्सीजन गैस रहेगा इसमें मिक्स हो जाएगा। तो गाइज अब जो हमारा ब्लड है शुद्ध हो गया। अशुद्ध ब्लड इस प्रकार की संरचना से जो है दायां फुफ्फुसी शिरा और गाइज ये है बायां फुफ्फुसी शिरा, इसके द्वारा हमारे heart में आता है। गाइज ये दोनों यहीं से नहीं, यहाँ पर आते हैं और यहाँ से मिलने के पश्चात हमारे इस लेफ्ट atreum बाएं आलिंद में खुलते हैं। हमारे लेफ्ट atreum बाएं आलिंद में खुलते हैं। यहाँ पीछे से जुड़े रहते हैं गाइज, जिसको हम लोग नहीं दिखा सकते हैं। तो यहाँ से मान लीजिए पीछे से आप ब्लड आ गया, अब पीछे से हमारा जो है शुद्ध ब्लड इसमें आ गया, पीछे से जो है शुद्ध ब्लड इस, इसमें आ गया, सभी प्रकार से इसमें फैल गया। अब गाइज यह वाल्व इस प्रकार से है, मतलब या इसको नीचे आने देगा लेकिन इसको पुनः वापस नहीं जाने देगा। तो गाइज अब जो ब्लड है इस यहाँ पर त्रिवाल्वी पाया जाता है। गाइज यहाँ पे लिख देते हैं जो दायां आलिंद व दायां निलय होता है इसके बीच में जो होता है यहाँ पर द्विवाल्वी कपाट पाया जाता है। यहाँ पर जो होता है यहाँ पर होगा द्विवाल्वी कपाट, द्विवाल्वीय कपाट, द्विवाल्वी कपाट। गाइस यहाँ पर हो जाएगा द्विवाल्वी कपाट। और जो यहाँ पर पाया जाता है यह हो जाएगा त्रिवाल्वी कपाट। यहाँ पर जो हो जाएगा यह हो जाएगा त्रिवाल्वी कपाट, त्रिवाल्वी कपाट, त्रिवाल्वी कपाट। तो गाइस अब आप लोग देख रहे हैं ब्लड जो है हमारा यहाँ पर चला आया। अब यहाँ पर आने के पश्चात यहाँ पर इसके पश्चात यह त्रिवाल्वी कपाट खुलेगा और ब्लड आ जाएगा हमारा बाएं निलय में। त्रिवाल्वी कपाट खुला और हमारा जो ब्लड है वह बाएं निलय में आ गया। अब बाएं निलय में आने के पश्चात अब ब्लड ऐसा तो है नहीं केवल यही नीचे रहेगा, अब ब्लड ऐसे ऐसे ऊपर जाएगा, ऐसे ऐसे ऊपर जाएगा। अब जो है हमारा बायां निलय, इसकी देख रहे हैं दीवारें इतनी मोटी है, इसकी दीवारें पतली हैं, तो जो हमें हमारा बायां निलय प्रेशर मारेगा, प्रेशर के वजह से यह वाला भाग, यह देखिए यह इस प्रकार से है, मतलब इसकी संरचना कुछ इस प्रकार से है, इस प्रकार से। तो यहाँ से प्रेशर मारेगा तो यह ऊपर चला जाएगा, लेकिन ऊपर से नीचे आने के जब ऊपर से नीचे आने का कारण बनेगा तो यह वाल्व जो है बंद हो जाएगा। ऐसे यह वाल्व है, नीचे से मारेंगे प्रेशर ऐसे खुल जाएगा, खुल जाएगा। जब ऊपर से कोई चीज जब ब्लड नीचे गिरने लगेगा तो ऐसे फाटक को बंद कर लेगा, कपाट को बंद कर लेगा। तो गाइस अब यहाँ से जो है हम लोगों का ब्लड इसमें प्रवेश कर गया।
अब इसमें प्रवेश करने के पश्चात अब यह जो है पूरे धमनी के द्वारा, पूरे aorta के द्वारा हमारे टोटली शरीर में पूरी तरह फैल जाएगा। यहाँ से जाएगा, यहाँ से जाएगा, यहाँ से जाएगा। शरीर में जाने के पश्चात विभिन्न प्रकार के अंग तंत्रों में, अंग तंत्रों के पश्चात ऊतकों में चला जाएगा। और किसके द्वारा जाएगा? धमनी के द्वारा जाएगा, धमनी के द्वारा। तो गाइस इस प्रकार से फंक्शन हमारे heart का होता है, हमारे शरीर में जो हमारे heart का फंक्शन होता है इस प्रकार से होता है। तो गाइस जैसे आइए यहाँ पर समझ में आ गया होगा, तो आइए हम लोग कुछ और अलग तरीके से समझते हैं। तो गाइस जैसे मान लीजिए हमारे heart का है फोर चैम्बर, या हमारे heart का है चार चैम्बर। यहाँ पर हम लोगों ने क्या बनाया, दायां, यहाँ पर हमने बनाया दायां, यहाँ पर हो गया बायां, बायां। तो गाइस अब यहां पर हो जाएगा बायां आलिंद, बायां आलिंद, और यहां पर हो जाएगा बायां निलय। आलिंद गाइस हमेशा रिसीवर का काम करता है और निलय हमेशा पंप करने का काम करता है। और गाइस यहां पर हो जाएगा दायां आलिंद, दायां आलिंद, यहां पर हो जाएगा दायां निलय, दायां आलिंद, दायां निलय। तो गाइज अब देखिए हमारे जो दायां आलिंद है इसमें महाशिरा के द्वारा ब्लड आया, महाशिरा के द्वारा ब्लड आने के पश्चात कपाट के द्वारा इसमें आ गया। अब ब्लड आने के पश्चात कपाट के द्वारा इसमें आ गया। अब इसके द्वारा किसमें आ जाएगा, महाधमनी, महाधमनी ने पल्मोनरी धमनी, यहाँ पर हो जाएगा पल्मोनरी धमनी। तो गाइस जैसे मान लीजिए अब यहाँ से पल्मोनरी धमनी है, पल्मोनरी धमनी, इसका क्या नाम हो जाएगा, पल्मोनरी या फुफ्फुसी, फुफ्फुस। गाइस हम यहाँ पे दायां बायां नहीं दिखा रहे हैं, केवल ऐसे समझा रहे हैं। मान लीजिए अब फुफ्फुसी धमनी है। अब गाइस यहाँ पे दो प्रकार की धमनी है, एक है दायां फुफ्फुसी धमनी, एक है बायां फुफ्फुसी धमनी। तो गाइस अब यहाँ पर देखिए यह फुफ्फुसी धमनी, अब यह फुफ्फुसी धमनी चला जाएगा हमारे जो हमारा क्या है, हमारा लंग्स है, अब यह हमारे हृदय में चला जाएगा। हमारा हृदय कुछ इस प्रकार का होता है, या हो गया श्वास नली, या हो गया श्वसनिकाएं। अब श्वसनिका के पश्चात हमारा heart यहाँ पर है। अब जो हमारा heart यहाँ पर है, अब यह यहीं पर आया जुड़ा। अब यह जो फुफ्फुसी धमनी यहाँ पर आया जुड़ा, तो यहाँ पर ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड गैस का विनिमय होगा। तो यहाँ पर जो ब्लड रहेगा, यहाँ फुफ्फुसी धमनी में जो ब्लड रहेगा वह अशुद्ध रहेगा, फुफ्फुसी धमनी में अशुद्ध ब्लड रहेगा।
फुफ्फुसी धमनी में अशुद्ध ब्लड रहेगा। अब फुफ्फुसी धमनी में अशुद्ध ब्लड आया, इसके पश्चात heart से जो शुद्ध हुआ, शुद्ध होने के पश्चात कहाँ पर चलाया, बायां आलिंद में चलाया। शुद्ध होने के पश्चात आ गया बायां आलिंद में। अब गाइस यहाँ पर ब्लड हम लोगों का शुद्ध हो गया तो हम लोग इसे रेड मार्ग से दिखा देते हैं। अब इस नली का क्या नाम होगा गाइस, इसका तो नाम होगा फुफ्फुसी धमनी, क्योंकि यह अशुद्ध रक्त को लेकर जाता है। और गाइस तो इसका नाम हो जाएगा, जो यह लेकर गया इसका नाम हो जाएगा फुफ्फुसी सिरा, इसका नाम हो जाएगा फुफ्फुसी सिरा, इसका नाम हो जाएगा फुफ्फुसी सिरा। अब गाइस अब फुफ्फुसी सिरा के द्वारा जो है शुद्ध ब्लड आया यहाँ पर। अब यहाँ पे त्रिवाल्वी कपाट होगा। गाइस आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर इसमें त्रिवाल्वी कपाट होगा। अब इसके पश्चात यहाँ पर है बायां आलिंद, यहाँ पर है बायां आलिंद लेफ्ट atreum. अब इसके पश्चात इसको जो या त्रिवाल्वी कपाट है इसकी संरचना ऐसे है, तो यह इसको पार कर देगा और यहाँ से ब्लड ऊपर नहीं जाने पाएगा, लेकिन ऊपर से नीचे चला आएगा। तो अब जो ब्लड है सब यहाँ से यहाँ से ऐसे नीचे चला आया। नीचे आने के पश्चात अब गाइस यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आ गया लेफ्ट वेंट्रिकल में। अब यहाँ से जो है, यहाँ से एक नली जुड़ी रहेगी जिसका नाम है धमनी, जिसका नाम है धमनी। अब गाइस यह हम लोगों का क्या है, यह है धमनी, यह है धमनी, यह है धमनी। अब गाइस इस धमनी के द्वारा जो है पूरे शरीर में ब्लड का फ्लो होगा, पूरे शरीर में ब्लड का फ्लो होगा। तो गाइस इस प्रकार से हमारे heart में ब्लड का फ्लो होता है। गाइस सुपीरियर वेना कावा से अशुद्ध ब्लड आएगा, अशुद्ध ब्लड आया, इसके पश्चात दायां आलिंद में आया, अशुद्ध ब्लड दायां आलिंद में आया, दायां आलिंद में यहाँ पर द्विवाल्विक कपाट पाया जाता है। इसकी संरचना इस प्रकार से है, इस प्रकार से है कि यह जो है या ब्लड को यहाँ पर एक ऐसे तो है नहीं गाइस कि थोड़ा सा ब्लड आया थोड़ा सा चला गया, ऐसा नहीं है। यहाँ पर इतना ब्लड एकत्रित हुआ, यहाँ पर इतना ब्लड एकत्रित हुआ। अब ब्लड एकत्रित होने के पश्चात जब यहाँ से ब्लड आता रहेगा आता रहेगा आता रहेगा आता रहेगा तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर होगा। प्रेशर होने के पश्चात ये वाला भाग खुल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बांधने लायक तो कुछ है नहीं। अब ये भाग खुला, ये भाग खुलने के पश्चात इस, इस या इस प्रकार से होता है कि ऊपर नहीं जा पाएगा ब्लड, हमेशा नीचे आएगा। अब ब्लड यहाँ पर एकत्रित होने लगा। अब इसके पश्चात है जो निलय है, आप लोग जानते हैं निलय जो होता है या पंप का कार्य करता है, क्योंकि अभी मैंने आगे आपको बताया। और जो आलिंद होता है यह रिसीवर का काम करता है। तो निलय इसको पंप करेगा, अब निलय तेजी से पंप करेगा इसको, तो यहाँ पर जो कपाट है उसकी संरचना इस प्रकार है, इस प्रकार है कि ब्लड नीचे से ऊपर चला जाएगा लेकिन ऊपर से नीचे नहीं आ पाएगा। तो गाइस अब यहाँ से ब्लड है यहाँ पर चला गया।
फुफ्फुस में चला गया। तो गाइस जब आप लोग देखिए यहाँ से ब्लड आया यहाँ, फिर इसके पश्चात फुफ्फुसी धमनी, यहाँ पर दो धमनी होती है, दाईं फुफ्फुसी धमनी, बाईं फुफ्फुसी धमनी। तो हमने यहाँ पर दायां बायां नहीं दिखाया, केवल एक फुफ्फुसी धमनी दिखाया है। तो यहाँ अब यहाँ पर फुफ्फुसी धमनी के द्वारा ब्लड चला गया हमारे लंग्स में, हमारे heart में, हमारे फेफड़े में चला गया। अब फेफड़े में ब्लड शुद्ध होने के पश्चात फुफ्फुसी शिरा के द्वारा आ गया बाएं आलिंद में, फुफ्फुसी शिरा। तो गाइस अब आप लोग यहाँ पर देखिए, बायां फुफ्फुसी शिरा, दायां फुफ्फुसी शिरा, दोनों के द्वारा जो है ब्लड आया, यहाँ पीछे मिला रहेगा, किसमें मिला रहेगा, लेफ्ट atreum, बाएं आलिंद में। तो अब जो शुद्ध ब्लड है बाएं आलिंद में आ गया। अब यहाँ पे त्रिवाल्विक कपाट इस प्रकार से बना है कि ब्लड ऊपर से नीचे चला आए लेकिन नीचे से ऊपर ना जाए। तो अब यहाँ से ब्लड इसमें चला आएगा। तो गाइज अब ब्लड इसमें चला आया, तो अब जो बायां निलय है इसकी दीवारें मोटी होती हैं। जो बायां निलय इसकी दीवारें आप लोग देख रहे हैं मोटी होती है। तो अब यह जो दीवारें हैं मोटी हैं, तो अब यह इसे प्रेशर मारेगा, काफ़ी तेज़ी से प्रेशर मारेगा। तो ते, तेज़ी से प्रेशर मारेगा तो जो यह फुफ्फुसी धमनी है इसके द्वारा ब्लड पूरे शरीर में चला जाएगा। तो गाइस इस प्रकार से होता है हमारे heart का कार्य। तो गाइस अब हमारा heart जो होता है, हमारा heart एक धड़कन में, मतलब गाइस धड़कन क्या होगा, जैसे एक बार फूला पच पिचका फूला, एक धड़कन हो गया, एक हार्ट बीट, ऐसे पिचका फूला। गाइस आप लोग यहाँ पर अपने heart पे हाथ रख के देखिए, थोड़े ही समय में एक हार्ट बीट हो जाएगा, फूला पचका, तो इसे एक हार्ट बीट बोलेंगे। तो हमारा जो heart होता है एक हार्ट बीट में, एक धड़कन में जो होता है यह सत्तर एम एल ब्लड का फ्लो करता है, सत्तर एम एल ब्लड, सत्तर एम एल ब्लड का यह पंप करता है। तो गाइस एक हार्ट बीट में सत्तर एम एल ब्लड का फ्लो किया, तो हमारा heart जो होता है एक मिनट में, एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, एक मिनट में बहत्तर हार्ट बीट होता है। तो अब बहत्तर बार, एक मिनट में बहत्तर बार हार्ट बीट हुआ, और हमारा जो heart है एक हार्ट बीट में सत्तर एम एल ब्लड का फ्लो किया, तो बहत्तर हार्ट बीट में कितने एम एल ब्लड का फ्लो करेगा। तो आइए हम लोग इसे गुणा करके निकाल लेते हैं। बहत्तर बार धड़कता है और एक बार में सत्तर एम एल ब्लड का फ्लो करता है, तो जीरो का गुणा जीरो जीरो, सात दूनी चौदह का चार हाथ में एक, सात सत्ते उनचास एक पचास, दो जीरो जीरो सात, सात दूनी चौदह, सात सत्ते उनचास, उनचास एक पचास। तो गाइज यहाँ पर जीरो चार जीरो पाँच, तो गाइज यहाँ पर पचास चालीस, पचास चालीस आ रहा है। तो मतलब हमारा जो heart है चालीस को थोड़ा छोड़ दिए, पाँच हजार लीटर, पाँच हजार लीटर। सोचो इतना बड़ा, केवल ऐसे मुट्ठी के आकार का हमारे heart का आकार होता है। हमारा जो heart है एक मिनट में पाँच हजार पाँच हज़ार लीटर नहीं, केवल पाँच लीटर, पाँच हज़ार एम एल, पाँच हज़ार एम एल ब्लड का फ्लो करेगा। पाँच हज़ार एम एल ब्लड मतलब एक मिनट में पाँच लीटर ब्लड का फ्लो करता है हमारा heart. एक मिनट में पाँच लीटर ब्लड का फ्लो करता है। एक हार्ट बीट में, एक धड़कन में सत्तर एम एल, तो सत्तर बहत्तर बार धड़कता है, तो ऐसा तो है नहीं एकाएक पूरा ब्लड का फ्लो कर देगा, हमारा ब्लड ही, हमारा जो heart ही है वही फट जाएगा। आराम आराम करता है, एक हार्ट बीट में सत्तर एम एल, फिर एक हार्ट बीट में सत्तर एम एल, फिर एक हार्ट बीट में सत्तर एम एल। तो इस प्रकार से यह हमारा heart एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और बहत्तर बार धड़कने की वजह से यह पाँच सौ एम एल मतलब पाँच लीटर ब्लड का फ्लो करता है हमारा heart. और गाइस heart का आकार केवल छोटा सा होता है, मुट्ठी नुमा इसकी संरचना होती है। हमारा heart दोनों फुफ्फुस के छोटे, दोनों जैसे अब गाइस यहाँ पर दोनों तरफ फेफड़ा होगा, इसी के छोटे भाग में स्थित होता है। तो गाइस इसी प्रकार से यह छोटी छोटी नलिकाएं ऊपर जाकर जुड़ी रहती हैं, ये ज़्यादा लंबा नहीं होता है। गाइस आप लोग इस प्रकार से देख लिए कि इस प्रकार से ब्लड का फ्लो होता है हमारे शरीर में, हमारा heart इस प्रकार से कार्य करता है। तो गाइस वीडियो आपको समझ में आया ही होगा और हमारा heart पाँच लीटर ब्लड का फ्लो करता है एक मिनट में। तो गाइस इस प्रकार से हमारा heart कार्य करता है। तो I hope video आपको पूरा समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। तो गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर वीडियो में आपको जो नहीं समझ में आया आप लोग कमेंट कर दी कर दीजिएगा, तो आपके कमेंट को पढ़ करके उसमें जो डाउट होंगे उसको आउट किया जाएगा। तो गाइज मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।